नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news और मैं हूं यति आपके साथ। saran Loksabha सीट, जी हां, ये वही सीट है जहां से lalu prasad yadav सांसद रहे और उसके बाद यहां पर बीजेपी ने अपना कब्जा जमा लिया और अब आखिरकार saran Loksabha सीट से आरजेडी प्रत्याशी और lalu prasad yadav की बेटी rohini acharya ने अपना नामांकन दाखिल कर दिया। जी हां, rohini acharya इस बार राजनीति मैदान में उतरी हैं, वो भी अपने पिता की पुश्तैनी सीट कह सकते हैं सारण से। और ऐसे में अब ये प्रतिष्ठा का सवाल हो गया है आरजेडी के लिए, साथ ही lalu prasad yadav के लिए कि उन्होंने अपनी बेटी को पहली बार राजनीति में उतारा है, वो भी अपने पुराने खोई हुई संसदीय सीट से। तो क्या इस बार rohini acharya इस पर जीत हासिल करती है, ये देखना दिलचस्प होगा। लेकिन इससे अलग अगर बात करें नामांकन दाखिल करने को लेकर, तो ताजा तस्वीरें अब सामने आ गई हैं। आखिरकार आज rohini acharya जो हैं वो अपना नामांकन दाखिल करने पहुंची। इस दौरान की तस्वीरें आप देख सकते हैं, जब दाखिल करने पहुंची नामांकन rohini acharya तो उनके साथ उनके पिता आरजेडी सुप्रीमो lalu prasad yadav भी दिखाई दिए। साथ ही rohini acharya के पति भी इस दौरान उनका साथ देते नजर आए। आप तस्वीरें देखिए कि किस प्रकार नामांकन से पहले rohini acharya अपने पति और पिता के साथ बैठकर बातचीत करती दिखाई दी। वहीं अब नामांकन आखिरकार rohini acharya ने दाखिल कर दिया और उनका मुकाबला बीजेपी प्रत्याशी राजीव प्रताप रूडी से होना है। लगातार rohini acharya social मीडिया के माध्यम से राजीव प्रताप रूडी पर हमलावर होती दिखाई दी हैं और उनका साफ यही कहना है, जब वो लोगों के बीच भी जाती रही हैं, कि आखिर काम क्या किया है उन्होंने। इसका जवाब भले ही राजीव प्रताप रूडी ने दे दिया हो, लेकिन अब चुनावी मैदान में उतर आई हैं rohini acharya और आखिरकार आज उन्होंने अपना नामांकन दाखिल किया है। इसकी जानकारी rohini acharya ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स के माध्यम से दी थी। उन्होंने एक वीडियो साझा किया था और उसके साथ उन्होंने ये जानकारी दी थी कि नामांकन के बाद एक जनसभा को भी संबोधित किया जाएगा और इस जनसभा में उनके साथ उनके पिता lalu prasad yadav, आरजेडी के वरिष्ठ तमाम जो नेता है वो मौजूद रहेंगे। वहीं बता दें कि थोड़ी देर में lalu yadav एक जनसभा को संबोधित करेंगे। rohini acharya को लेकर लगातार चुनावी कैंपेन कर रहे हैं lalu prasad yadav और बीते कई दिनों से छपरा में ही कैंप कर रहे हैं और लगातार लोगों के बीच वो जा रहे हैं, अपनी बेटी के साथ उनका समर्थन दे रहे हैं और लोगों से वोट को लेकर भी अपील करते नजर आए हैं। पार्टी के प्रत्याशी हैं, यानी कि महागठबंधन की तरफ से जो भी प्रत्याशी हैं उनके चुनावी प्रचार प्रसार में लगातार एक्टिव नजर आए हैं tejashwi yadav. और अब आखिरकार rohini acharya ने अपना नामांकन दाखिल कर दिया है और नामांकन दाखिल करने के साथ उनके पिता यानी कि आरजेडी सुप्रीमो lalu prasad yadav नजर आ रहे हैं और उनके पति भी, rohini acharya के पति भी इस दौरान साथ थे। आज rohini acharya ने नामांकन दाखिल किया और इसकी जानकारी उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स के माध्यम से दी थी। उन्होंने एक तस्वीर डाली थी, एक वीडियो शेयर किया था और इस दौरान उन्होंने लिखा था कि 29 अप्रैल को सुबह 10 बजे saran Loksabha सीट से महागठबंधन प्रत्याशी के रूप में नामांकन दाखिल करूंगी। नामांकन के उपरांत एक जनसभा को भी आयोजित किया गया है।
यानी कि अब एक जनसभा होगा, नामांकन rohini acharya ने दाखिल कर दिया है और इस जनसभा को लेकर भी rohini acharya ने बातें बताई थी। उन्होंने कहा था कि जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष lalu prasad yadav, नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav, मुकेश सहनी, अब्दुल बारी सिद्दीकी और महागठबंधन के तमाम वरीय नेता इस जो भी आयोजन किया गया है जनसभा को, उसको संबोधित कर, करते नजर आएंगे। तो साफ तौर पर अब rohini acharya ने नामांकन दाखिल कर दिया है, जिसकी तस्वीरें सामने आ गई हैं और उनका मुकाबला बीजेपी प्रत्याशी राजीव प्रताप रूडी से है। राजीव प्रताप रूडी लगातार वहां जीतते आ रहे हैं। हालांकि इससे पहले ये सीट आरजेडी के ही पास थी, लेकिन lalu prasad yadav की ये पुश्तैनी सीट रही है और ऐसे में अब उनके हाथ से ये सीट जा चुकी है। तो rohini acharya के लिए ये प्रतिष्ठा का सवाल है कि वो अपने पिता की खोई हुई सीट उनको वापस दिलाए और अब उन्होंने नामांकन दाखिल कर दिया है। darsh news पर फिलहाल के लिए इतना ही। देश, दुनिया और बिहार झारखंड की तमाम खबरों को देखते रहने के लिए बने रहें darsh news के साथ। धन्यवाद।